नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल Automation Hub Sarthak में आप लोगों का स्वागत है। और आज मैं आपको एक छोटा सा सिंपल सा वीडियो बताऊंगा, इम्पॉर्टेंट है। अगर आप एक मेवन प्रोजेक्ट बनाते हैं तो उसको cucumber प्रोजेक्ट में कैसे टर्न करते हैं वो मैं बताऊंगा आपको। यहाँ पर मैंने एक सिंपल सा यूट्यूब bdd इंग्लिश बोल के एक cucumber प्रोजेक्ट बना रखा है, सॉरी ये मेवन प्रोजेक्ट बना रखा है। तो मैं काम करता हूँ, मैं एक यूट्यूब हिंदी का जो वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है, चलिए कोई नहीं, मैं एक नया मेवन प्रोजेक्ट बना ही देता हूँ ताकि आप लोगों को भी इजी हो जाए। Maven project new, next Maven minus archetype minus quick start. ये थोड़ा टाइम लगता है ये रिट्रीव करने के लिए। ओके नेक्स्ट, यहाँ पे इंग्लिश की जगह मैं लिख देता हूँ हिंदी, हिंदी bddcucumber का, और यहाँ पे लिख देता हूँ YouTube underscore B D D, sorry Hindi. ठीक है, तो मैंने बना दिया। देखिए, तो यूट्यूब bdd हिंदी बोल के एक मेवन प्रोजेक्ट बन गया है। अभी सिस्टम लाइब्रेरी में पहले 1.8 कर लेता हूँ, ये कभी-कभी बार-बार चेंज करना पड़ता है, लेकिन ठीक है। अभी S R C main Java से ये बाय डिफ़ॉल्ट जो पैकेजेस क्रिएट है तो उनको डिलीट कर देते हैं, इनकी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अभी pom dot X M L में जाके मैं अपना डिपेंडेंसीज वगैरह चेंज करूँगा, तो ऑलरेडी मेरे पास वो है, मैंने उठाया। अगर जिसको भी ये चाहिए तो मुझे ईमेल कर सकते हैं, मैं प्रॉपर तरीके से बता दूंगा कैसे ये latest updated pom dot X M L जिसमें cucumber के सारे डिपेंडेंसीज मौजूद हैं। बस आप यहाँ पे एच टी टी पी एस कर दीजिएगा, इसको बस सेव कर दीजिए, हो जाएगा। पहली चीज़ आप राइट क्लिक करके मेवन अपडेट कर दीजिए, Maven update project, force update of snapshot releases okay कर दीजिए। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि bddcucumber में जब आप डिपेंडेंसीज वगैरह डालते हैं आप मेवन प्रोजेक्ट को अपडेट करते रहिए। ठीक है, फिर से देखिए जैसे ही अपडेट करेंगे वापस 1.7 हो गया। तो इसको थोड़ा ध्यान से 1.8 वगैरह करना रहता है क्योंकि मेरा जावा जे डी के 1.8 पे मैं काम कर रहा हूँ, तो क्योंकि मैं जावा 8 पे काम कर रहा हूँ मुझे इसका J R E system library 1.8 रखना बेटर है। तो देखिए अभी बिल्ड कर रहा है, थोड़ा टाइम दीजिए, मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूँ जब तक ये बिल्ड हो जाए या बिल्ड। अभी दूसरी चीज़, जब भी अगर आप एक फीचर फाइल बनाते हैं तो मान के चलिए मैं यहाँ पे एक सोर्स फोल्डर बना दिया, S R C test resources बोल के एक सोर्स फोल्डर बना दिया। और मान के चलो मैं यहाँ पर एक पैकेज बना रहा हूँ S R C test resources में, और पैकेज का नाम दूंगा फीचर फाइल्स। तो फीचर फाइल्स के अंदर मान के चलो मैं एक फीचर फाइल्स वगैरह रखता हूँ। जैसे मान के चलो यहाँ पे न्यू किया और न्यू पे यहाँ पर एक फ़ाइल बनाया, और मान लो यहाँ पे कोई भी वेबसाइट का एक फीचर फाइल बनाया, मान लो ई कॉमर्स कोई वेबसाइट है डॉट फीचर, तो मैं यहाँ पर फीचर फाइल बना दिया। अच्छा ठीक है, अभी मैं इस फीचर फाइल को थोड़े आ, मैं कहीं पुराने फीचर फाइल से कॉपी मार के इधर पेस्ट कर देता हूँ। अभी मेरे को फीचर फाइल बनाने का कोई वो नहीं है। आ, जैसे मान लो ये हाइब्रिड फ्रेमवर्क का या फिर एक bdd न्यू प्रोजेक्ट का मैं एक फीचर फाइल यहाँ से उठा लेता हूँ। जैसे मान लो सी एन एन फीचर, तो इसको नहीं उठाते हैं, दूसरा वाला एक्सप्लेनेशन फीचर बोल के फीचर फाइल है। ये रेडिफ का कॉन्सेप्ट है। मैं मान लो इसको उठा लिया, कॉपी कर दिया। अभी इसको मैंने फीचर फाइल उठा के कॉपी कर दिया था। अभी इस वाले ई कॉमर्स में मैं वही चीज़ को पेस्ट कर देता हूँ। मैंने पेस्ट कर दिया। अब क्या होगा कि मैं इसको बंद कर दूंगा। दोबारा अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ इसको, अगर आप ई कॉमर्स डॉट फीचर पे जाएंगे देखिए तो ये यहाँ पर एरर थ्रो कर रहा है कि इसके मैचिंग ग्लू कोड नहीं है। तो ग्लू कोड के लिए मैं S R C test Java में नया एक पैकेज बनाऊंगा और यहाँ पे लिखूंगा स्टेप डेफिनेशन फाइल्स। मैं अपना स्टेप डेफिनेशन फाइल्स का पैकेज इधर बनाऊंगा और यहाँ पर क्लास नेम में लगभग मैं हमेशा सेम रखता हूँ। जो मेरा हाँ, फीचर फाइल होता है, मेरा स्टेप डेफिनेशन फाइल का नाम भी मैं सेम ही रखता हूँ। ठीक है, अब हम क्या करते थे पहले इसको राइट क्लिक करके रन एज, अब आप इस फीचर फाइल को प्रिटी फॉर्मेट भी कर सकते हो। अब राइट क्लिक करके रन एज cucumber फीचर भी मैं कर दूंगा तो देखिए यहाँ पर आपको ये मिल जाएगा, जो आपके स्टेप्स हैं वो यहाँ पे अच्छे से डिफाइन हो जाएंगे। ठीक है, मैंने कॉपी किया और इधर आके मैंने पेस्ट भी कर दिया, कंट्रोल शिफ्ट ओ करके given then and when but को वो भी कर दिया। ठीक है, तो यहाँ पे मैं इधर इसको भी चेंज कर देता हूँ।
हालांकि ये तो लोकल है, इसको अलग नाम भी दे सकते हैं। तो इसको करने के बाद ये सिंपल हो जाता है। कभी-कभी पुराने मॉडल पे ये एरर वगैरह थ्रो करते रहते हैं, देख रहे हैं आप। देखिए अभी भी ई कॉमर्स में अभी इस प्रोजेक्ट को रिफ्रेश दोबारा करूँगा। कभी-कभी पहले क्या होता था, जो फीचर फाइल होते थे ना, यहाँ पे yellow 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 ऐसे रहते थे, क्योंकि मैंने अभी बैकग्राउंड वगैरह बना रखा है जो भी, तो येलो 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 होता रहता। तो आपको क्या करना है, आपको इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को देखिए अभी भी ये एक मेवन प्रोजेक्ट है जिसमें cucumber आप बार बार रिफ्रेश करेंगे, हार्ड रिफ्रेश करेंगे तो बन जाएगा। लेकिन इसका एक तरीका ये है, आप इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट को अगर मेवन प्रोजेक्ट को cucumber प्रोजेक्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यूट्यूब आपके प्रोजेक्ट के नाम के ऊपर राइट क्लिक कीजिए, कॉन्फ़िगर में आइए और यहाँ पे होगा कन्वर्ट टू cucumber प्रोजेक्ट, तो इसको क्लिक कर दीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे थोड़ा बिल्ड करेगा ये प्रोजेक्ट और अपने आप यहाँ पर एक ग्रीन कलर का सिंबल आ जाएगा जो दर्शाता है कि ये cucumber प्रोजेक्ट है। थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं वीडियो को पॉज नहीं कर रहा। ये थोड़ा टाइम लेता है लेकिन अपने आप ही वो cucumber प्रोजेक्ट को, सिंपल मेवन प्रोजेक्ट को cucumber प्रोजेक्ट, देखिए अभी यहाँ पर ग्रीन कलर का cucumber प्रोजेक्ट बन गया। दोबारा आप इसको मेवन को जाके अपडेट प्रोजेक्ट कर दीजिए। देखिए मेवन को अपडेट प्रोजेक्ट करना ज़रूरी है, फिर ये सेवन वन पॉइंट सेवन हो जाएगा, कोई बात नहीं, आप वन पॉइंट एट कर लीजिए, अप्लाई एंड क्लोज कर लीजिए। तो जब भी आप मेवन में, मेवन प्रोजेक्ट में bddcucumber वगैरह का यूज़ करते हैं तो ये स्टेप ज़रूर, ये स्टेप ज़रूर याद रखिए कि आपको सारा pom dot X M L file वगैरह बना दिया, एक पर्टिकुलर फीचर फाइल आप बना दीजिए, उसका मैचिंग ग्लू कोड का स्टेप डेफिनेशन फाइल आप बना दीजिए, फिर आप मेवन को अपडेट कर दीजिए और ये वाला स्टेप करना मत भूलिए। इसको अगर राइट क्लिक करेंगे प्रोजेक्ट के ऊपर, कॉन्फ़िगर कीजिए और यहाँ पे कन्वर्ट टू cucumber प्रोजेक्ट कर दीजिए, फिर दोबारा मेवन को अपडेट प्रोजेक्ट कर दीजिए। देखिए आपका ये पूरा ये येलो वेलो जो भी वार्निंग वगैरह था सब निकल जाएगा। फिर आप रन करेंगे, आराम से चलेगा। तो ये एक सिंपल तरीका मैं बता रहा था कि एक नॉर्मल मेवन प्रोजेक्ट को आप एक cucumber प्रोजेक्ट में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, तो फिर ये बराबर से काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। बस इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि सिंपल सा cucumber वीडियो आपको पसंद आया होगा। थोड़े बहुत cucumber के वीडियोस पेंडिंग रह गए थे, तो वो सिनारियो आउटलाइन, डेटा टेबल और कुछ कुछ असर्शंस वगैरह, पिको कंटेनर, जितना भी मेरे पास टॉपिक्स मैं जानता हूँ मैं सारा कवर कर दूंगा। चैनल को प्लेलिस्ट के तौर पे देखिए, वीडियोस के तौर पे अगर आप देखेंगे तो कंफ्यूज रहेंगे। बेटर है आप प्लेलिस्ट पे जाके इसको चेक करके आप उस हिसाब से पढ़िए। Thank you so much. Sarthak signing off.